दोस्तों, आप सभी बिहार चतुर्थ स्नातक स्तरीय नई भर्ती 2023 की बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, तो आप सभी के लिए दोस्तों बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। फाइनली दोस्तों सब कुछ कंफर्म हो गया है। तो चलिए सभी चीज़ों के बारे में आप सभी देखिए, आप में से कौन-कौन इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, वैकेंसी कब तक आएगी, कितने पदों पर फॉर्म भरने के लिए योग्यता क्या कुछ रहने वाला है, सभी चीज़ों के बारे में दोस्तों इस वीडियो में आप सभी को फुल डिटेल्स देने वाले हैं। अब देखिए, आपके लिए तो ये सरप्राइज न्यूज़ तो है नहीं, आज से आप लोगों को एक महीने पहले इसके बारे में सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को बता दिए थे कि फोर्थ सीजीएल यानी कि चतुर्थ स्नातक स्तरीय की नई वैकेंसी आ रही है। तो हम आप लोगों को जो है दोस्तों, बिहार में कोई भी भर्ती आती है तो एक दो महीने पहले ही फुल डिटेल्स इस चैनल पर आप सभी को मिल जाता है। ये जो जॉब है ना दोस्तों, चतुर्थ स्नातक स्तरीय वैकेंसी से जो आप लोगों को जॉब मिलने वाला, इससे बेस्ट देखिएगा तो कोई भी जॉब नहीं है, क्योंकि इसमें जो दोस्तों पीटी मेंस एग्जाम है, दोनों ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्जाम होता है, चार ऑप्शन वाला। और चार ऑप्शन यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप वाले एग्जाम से देखिएगा तो सबसे अच्छा पोस्ट यही जॉब के लिए है। अभी जिसके बारे में दोस्तों आप सभी को बताने वाले, इस भर्ती का जो नाम है चतुर्थ स्नातक स्तरीय, इंग्लिश में बात करें तो फोर्थ सीजीएल, सीजीएल मतलब कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, स्नातक लेवल पर जो भी पोस्ट है सभी को मिलाकर के 10 से 12 विभाग से, वैसे देखिएगा तो 7 से 8 विभाग से हर बार वैकेंसी शामिल इसमें रहता है अलग अलग तरह का। और सबसे जो बढ़िया पोस्ट है दोस्तों इसमें सचिवालय सहायक का पोस्ट है। तो आप सभी का ड्रीम जॉब कौन सा है? बिहार दरोगा बनना चाहते हैं, सचिवालय सहायक क्या बनना चाहते हैं, आप सभी कमेंट करके बताइए। तो चलिए दोस्तों आप सभी नोटिस देखिए और आगे आप लोगों को एक न्यूज़ दिखाने वाले अभी का क्या कुछ अपडेट है, कितने पदों पर भर्ती आ रही है, सभी चीज़ों के बारे में चलिए आप सभी देख लीजिए। और देखिएगा अभी इंटर लेवल की भर्ती, बिहार पुलिस दरोगा, जितने भी तरह की भर्ती आई है उसके बारे में आप लोगों को हमेशा एक दो महीने पहले ही जानकारी मिल गया है इस चैनल पर। देखिए आप में से इस फॉर्म को कौन-कौन फिलअप कर सकते हैं, तो दोस्तों इसमें बहुत ज़्यादा टर्म कंडीशन नहीं है, यानी क्वालिफिकेशन योग्यता में ये नहीं कि बहुत सारे चीज़ मांगा जाएगा जिससे आप सभी फॉर्म ही नहीं भर पाइएगा। तो देखिए फॉर्म भरने के लिए जो आपका एज होना चाहिए, मिनिमम एज की बात करें तो 21 साल होना चाहिए। ये जो वैकेंसी है दोस्तों बारहवीं पास टेंथ पास वालों के लिए नहीं है। अगर आप किसी भी विषय से ग्रेजुएट है तो इस फॉर्म को भरने के लिए योग्य है। परसेंटेज मार्क्स का कोई कंडीशन नहीं रहता है। मिनिमम एज 21 साल हो गया। मैक्सिमम की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं, जनरल कैटेगरी से है तो सैंतीस साल, जनरल ई डब्ल्यू एस वालों के लिए सैंतीस साल है। बी सी ई बी सी यानी पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग से आते हैं तो 40 साल, जनरल कैटेगरी में महिलाओं के लिए है 40 साल, S C S T category में होता है 42 साल। और दूसरा चीज़ आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। ये दो चीज़ कंप्लीट है तो आप सभी इस फॉर्म को भरने के लिए योग्य है।
तो चलिए पहले तो यहाँ से आप नोटिस देखिए, फिर आगे आप लोगों को न्यूज़ दिखाने वाले हैं, तो आपको सभी चीज़ों के बारे में क्लियर हो जाएगा कब तक वैकेंसी आ रही है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा तो इसके बारे में अभी नहीं, आज से आप लोगों को एक महीना पहले यानी पिछले महीने 5 अक्टूबर 2023 को ही क्लियर कर दिए थे कि सचिवालय सहायक की वैकेंसी आ रही है। अब उस समय देखिएगा तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे, बहुत तो नहीं लेकिन कुछ ऐसे स्टूडेंट थे जो उल्टा सीधा सुना रहे थे कि अभी कैसी वैकेंसी आ जाएगी, अभी तो 2022 में वैकेंसी आई ही आई थी, दो चार साल लगेगा, पाँच साल लगेगा तब वैकेंसी आएगी। तो चलिए आगे आप न्यूज़ देखिएगा तो फिर क्लियर हो जाएगा। तो यानी दोस्तों हम आप लोगों को हमेशा इस चैनल पर ऑथेंटिक जानकारी प्रोवाइड करवाते हैं। वैकेंसी आएगी तो आपको खुद भी पता चल जाएगा, लेकिन इस चैनल पर वैकेंसी आने से पहले आप लोगों को जानकारी मिलता है। तो आप सभी को जिसको भी अच्छा इन्फॉर्मेशन लगता है एक कमेंट ज़रूर कीजिए, हाँ सर आपके द्वारा दिया गया इन्फॉर्मेशन हमें बहुत अच्छा लगता है। यहाँ से इस नोटिस में देखिएगा दोस्तों तो सामान्य प्रशासन विभाग से संबंधित ये नोटिस है और ये वैकेंसी किस आयोग के माध्यम से आएगी, कैसे सिलेक्शन होगा, सभी चीज़ों के बारे में आपको क्लियर करने वाले। यहाँ पर देखिएगा सामान्य प्रशासन विभाग, सभी अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव और विषय में बिहार कर्मचारी चयन आयोग। ये जो भर्ती आती है दोस्तों बिहार कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से, जिस तरह से अभी इंटर लेवल की भर्ती आई है उसी तरह से ये सचिवालय सहायक यानी कि चतुर्थ स्नातक स्तरीय पोस्ट की भी वैकेंसी आएगी और आयोजित की जाने वाली आगामी चतुर्थ स्नातक स्तरीय। इसका नाम चतुर्थ स्नातक स्तरीय इसलिए है कि अभी तक देखिएगा तो तीन बार ये वैकेंसी आ चुकी है। पहली बार देखिएगा 2010 में, इसके बाद 2014 में और 2014 से 2022 का देखिएगा तो ठीक आठ साल बाद दिया गया था। इस बार पहली बार ऐसा हो रहा है दोस्तों कि आपको एक ही साल के अंदर यानी 2023 में आपको वैकेंसी देखने को मिल रहा है। अभी देखिएगा जितने भी तरह की पोस्ट खाली है बिहार में सभी को मिशन मोड में फिलअप किया जा रहा है, इसलिए नहीं तो इसमें भी दोस्तों आपको कम से कम पाँच साल इंतजार करना पड़ सकता था। तो चलिए फाइनली फोर्थ सीजीएल की भर्ती आ रही एक ही साल में और जो भी सीट खाली है उस अनुसार यहाँ पर फिलअप होगा। अगर आप चाहते हैं कि एक हायर पोस्ट पर पहुँचना जिसमें आपको एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव टाइप वाला एग्जाम से, तो इसी बार सिलेक्शन ले लीजिए, क्योंकि अगली बार से इतना सीट ही खाली नहीं रहेगा, सीट रहेगा दो चार सौ खाली। और फिर देखिएगा तो इसका जो रिकॉर्ड है ना, पाँच साल सात साल बाद इस तरह की वैकेंसी दी जाती है। तो यहाँ से देखिएगा तो आगामी चतुर्थ स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित होने वाले रिक्त पदों की अधियाचना उपलब्ध कराने के संबंध में। बाकी इसमें देखिएगा तो डिटेल सभी चीज़ों के बारे में दिया हुआ है। तो मेन यहाँ पर इस नोटिस का कंक्लूजन यही था दोस्तों कि फोर्थ सीजीएल के लिए देखिएगा बिहार में लगभग 40 प्लस विभाग है, जिस भी विभाग में ग्रेजुएट लेवल से जो भी पोस्ट रिलेटेड है सभी को यहाँ पर कहा गया था उपलब्ध कराने को लेकर। और ये देखिएगा तो 5 अक्टूबर 2023 को ही नोटिस लिखा जा चुका है। अब आप में से बहुत सारे स्टूडेंट का ये मैसेज रहता है कि ये वेबसाइट पर नोटिस नहीं दिखता है। तो दोस्तों ये जो है ना डिपार्टमेंटल लेटर है, ये कोई नोटिस नहीं है और आपके लिए यानी आम जनता के लिए है ही नहीं, इसलिए ये सब चीज़ वेबसाइट पर दिया ही नहीं जाता है। जब भर्ती आ जाएगी ना तब आपको वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। तो हम आप लोगों के लिए दोस्तों इतने सारे इन्फॉर्मेशन लेकर आते हैं, तो कम से कम आप सभी वीडियो को लाइक तो किया कीजिए। देखिए आप लोगों को पहले ही सभी चीज़ों के बारे में जानकारी मिल जाता है, हर एक जानकारी।
तो कम से कम आप सभी वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। हाँ, आपके द्वारा दिया गया इन्फॉर्मेशन अच्छा लगता है। अब दोस्तों ये जो न्यूज़ आप देख रहे हैं ये आज ही के डेट का न्यूज़ है, प्रभात खबर का न्यूज़ है। तो यहाँ से चलिए आप सभी न्यूज़ भी देखिए। तो देखिएगा तो चतुर्थ स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए जल्द निकलेगी रिक्तियाँ। सामान्य प्रशासन विभाग ने सभी विभागों से मांगी है रिक्तियाँ। तो बाकी आप डिटेल्स में देखिएगा दोस्तों, तो यही है कि बिहार में जितने भी विभाग है, सामान्य प्रशासन विभाग, देखिए अब आप सोच रहे होंगे कि सामान्य प्रशासन विभाग क्यों, बिहार कर्मचारी चयन आयोग क्यों नहीं। तो बिहार में सरकारी नौकरी के लिए जो सबसे मेन विभाग है, सबसे ऊपर जो है देखिएगा बिहार एसएससी से भी ऊपर जो है सामान्य प्रशासन विभाग है। इसी का काम है सभी विभाग को लेटर लिखना, जो भी सीट खाली है। सीट उपलब्ध होने के बाद सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से बीएसएससी के पास अधियाचना यानी कितना क्या सीट है ये भेज दिया जाता है। फिर इसके बाद देखिएगा तुरंत नोटिफिकेशन जारी हो जाता है। तो चलिए यहाँ पर आप डिटेल्स न्यूज़ में देखिएगा दोस्तों, तो यहाँ पर यह है कि बिहार एसएससी इंटर लेवल की भी सीट बढ़ने वाली है और ये आपके लिए तो कुछ नई बात तो है नहीं। देखिए जब इंटर लेवल की भर्ती आई थी उससे पहले ही आप लोगों को दे दो महीने पहले ही आप लोगों को क्लियर कर दिए थे कि ये जो सीट रहने वाला है ना अट्ठारह हज़ार सीट रहने वाला। और देखिएगा अभी प्रारंभिक में तो लगभग बारह हज़ार सीट है, ग्यारह हज़ार अंठानवे पद, फिर देखिएगा तो ग्यारह सौ सीट एड हुआ। ये दोस्तों आंकड़ा अट्ठारह हज़ार तक जा सकता है। तो आप सभी जम के तैयारी कीजिए और अगर आप फुल प्रिपरेशन करना चाहते हो तो प्रिपरेशन के लिए दोस्तों मेन ये है कि सही दिशा में आपको सही तैयारी करना पड़ेगा। और इसके लिए सबसे मेन है कि आपको बिहार के एग्जाम का जो पैटर्न है, देखिए हर एग्जाम के एक अपना अलग पैटर्न होता है, रेलवे एसएससी सभी का पूछने का क्वेश्चन का तरीका अलग होता है। तो आपको जो बिहार एसएससी का पैटर्न है उसी पैटर्न पर तैयारी करना है। आप बहुत ज़्यादा तैयारी नहीं भी कर पाइएगा, सही दिशा में सही तैयारी करके आसानी से रिजल्ट ले सकते हैं। और अगर आप फुल प्रिपरेशन करना चाहते हैं, देखिएगा इस तरह से आप लोगों को क्वेश्चन बैंक दो फॉर्मेट में, पहला चीज़ तो लाइव टेस्ट के रूप में जितने भी एग्जाम हैं बिहार में अब तक पिछले 20 साल में 100 प्लस परीक्षा, बिहार दरोगा, बिहार एसएससी, बिहार पुलिस, सभी एग्जाम का, बीपीएससी एग्जाम का भी दोस्तों इसमें आप लोगों को क्वेश्चन बैंक मिल रहा है। और साथ में ये वन लाइनर फैक्ट के साथ जो प्रीवियस ईयर एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ इस तरह से प्रोवाइड करवाएंगे। और देखिएगा तो जीके और साइंस में मैक्सिमम क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर से ही रिपीट किया जाता है। और अगर आप एक्स्ट्रा फैक्ट अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा तो मैक्सिमम क्वेश्चन बना लीजिएगा। तो देखिएगा टोटल जो क्वेश्चन है डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ में दोस्तों लगभग पचहत्तर क्वेश्चन मैथ्स से आएगा। ये कभी-कभी इस बार सचिवालय सहायक में अस्सी पूछ दिया गया था और बाकी पचहत्तर का वेटेज जीके साइंस का करेंट अफेयर्स का है। तो जाइए आप सभी फटाफट, इसके लिए करना क्या है, तो इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर से Success Planet एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन के साथ जुड़ जाइए और बहुत ही कम प्राइस पर बिहार एसएससी इंटर लेवल का कोर्स उपलब्ध है और यही तैयारी आपको सचिवालय सहायक में भी काम आएगा।
इसके बाद देखिएगा दोस्तों तो वही द्वितीय इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा के लिए कुल जो सीट है उसमें वृद्धि भी होगी। तो यहाँ पर देखिएगा सिर्फ एक ही काम नहीं किया जा रहा और इसके लिए लेकर देखिएगा नोटिस, तो ये वाला भी देखिए डिपार्टमेंटल ये लेटर है, ये सब वेबसाइट पर नहीं दिया जाता है। तो ये इसके बारे में भी आपको पहले भी बताए थे। तो यहाँ पर देखिएगा इसमें भी कहा गया था द्वितीय इंटर स्तरीय संबंधित जो भी सीट है खाली, ये सब कहा गया था उपलब्ध करवाने को लेकर। और इसमें यह भी कहा गया बिहार कर्मचारी चयन आयोग के लिए नियमित नियुक्ति के लिए प्रतियोगिता परीक्षा जो कि ग्रुप डी से संबंधित है। और यहाँ पर देखिएगा तो आगामी जो है चतुर्थ स्नातक स्तरीय चतुर्थ स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा में सम्मिलित किए जाने वाले रिक्त पदों की अधियाचना रोस्टर कहा गया था उपलब्ध करवाने को लेकर। ये देखिएगा तो 19 अक्टूबर का नोटिस है और इसको लेकर देखिएगा दोस्तों तो 30 अक्टूबर 2023 को साढ़े चार बजे शाम में बैठक रखा गया था वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। इस पर देखिएगा बैठक ये सब चीज़ें हो गया है। इसके बाद ही यहाँ पर पेपर में न्यूज आया है कि सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से सभी विभाग को कहा गया है सीट उपलब्ध करवाने को लेकर। तो अब आप सोच रहे होंगे कितना टाइम लगेगा वैकेंसी आने में। तो वैकेंसी आने में दोस्तों बहुत ज़्यादा अब समय नहीं लगेगा। यहाँ पर मिशन मोड में इस भर्ती प्रक्रिया को कंप्लीट किया जाएगा। तो अगले एक से डेढ़ महीने में यानी हर हाल में इसी साल में भर्ती आ जाएगी। और इसके बारे में आपको आज से एक महीने पहले ही क्लियर कर दिए थे कि हर हाल में 2023 में ही सचिवालय सहायक की भर्ती आएगी। थर्ड सीजीएल वाला देखिएगा रिजल्ट पेंडिंग है, इसका भी फाइनल रिजल्ट कुछ ही दिनों में दे दिया जाएगा और उम्मीद है कि दिवाली से पहले दे दिया जाएगा। फिर इसके बाद रिजल्ट जारी होगा और इसके बाद देखिएगा तो थर्ड, इसके बाद फोर्थ सीजीएल की भर्ती भी आ जाएगी। तो आप सभी दोस्तों जम के अब तैयारी में लग जाइए। देखिए आपको दो एग्जाम बस देना है, कुछ भी टाइपिंग टेस्ट नहीं है, इंटरव्यू कुछ भी नहीं है, दोनों ऑब्जेक्टिव टाइप वाला एग्जाम है। टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछा जाता है। पीटी का, मेंस का देखिएगा दोनों का सिलेबस एक समान ही है। और इंटर लेवल बाकी ग्रेजुएट लेवल यानी सचिवालय सहायक दोनों का सिलेबस सेम है। जाइए आप सभी फटाफट एप्लीकेशन से जुड़ जाइए। अभी आपको मेन इंटर लेवल की तैयारी कीजिए और ये वैकेंसी कुछ दिनों में आ जाएगी तो उसकी भी तैयारी आप लोगों को करवाएंगे। एज के बारे में क्लियर हो ही गया, क्वालिफिकेशन सिलेक्शन प्रक्रिया के बारे में भी आप जान ही लिए। अगर आपको कुछ भी डाउट है दोस्तों तो कमेंट करके पूछ सकते हैं और इसमें सिलेबस कैसे क्या सिलेक्शन होता है सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को बता देंगे। आप सभी निश्चिंत रहिए।